Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. देखिए, कई बार सब्सक्राइबर्स हमें ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जिनको मैं टाइप करके नहीं बता सकता, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन चाहिए होती है। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना जो आपके डाउट्स होते हैं उनकी छोटी छोटी वीडियोस बना के अपलोड कर दिया जाए, ताकि आपको भी अच्छे से समझ में आ जाए और आपका जो डाउट है वो अच्छे से क्लियर हो सके। तो आज का जो पहला डाउट है आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो, देखिए, जो सबसे पहला डाउट आज हम डिस्कस कर रहे हैं वो है मंजू मिश्रा जी का। उन्होंने एक्चुअली ये क्वेश्चन पूछा है कि sir how to find distance from displacement time graph. अब ये चीज़ को समझने के लिए मैं राइटिंग में तो इसको समझा नहीं सकता, तो इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। एंड I hope जिनका ये डाउट है वो क्लियर हो जाए, और इसके साथ साथ आप लोगों का भी जो डाउट होगा अगर किसी के मन में है तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो distance कैसे फाइंड करते हैं displacement time graph से, ये चीज हम एक ग्राफ से ही फाइंड करके समझ सकते हैं। आपके सामने मैंने एक displacement time graph दिया हुआ है। इस displacement time graph के अंदर हम दो चीजें करते हैं। पहला चीज तो हम ये करेंगे कि हम ना खुद यहां से डिस्प्लेसमेंट को फाइंड करते हैं। Let us find displacement, कहां से कहां तक का, जीरो से लेके टेन सेकेंड्स, ठीक है, जीरो से लेके दस सेकेंड तक का जो इसका जर्नी है उसको देखते हुए हम उसका डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करते हैं। पहला काम तो ये करेंगे हम, ठीक है। उसी के बाद हम चाहें तो distance भी कैलकुलेट कर सकते हैं। distance हम कैलकुलेट कर लेंगे अगेन जीरो से लेके टेन सेकेंड तक का, ठीक है। इवन चलो इसको थोड़ा सा और अच्छे से और समझने के लिए एक काम करते हैं, जीरो से टेन सेकेंड का भी डिस्प्लेसमेंट पता करेंगे, फिर जीरो से लेके थर्टीन तक का हम पता करते हैं। सिमिलरली यहां पर भी हम जो distance है जीरो से लेके थर्टीन सेकेंड्स तक का पता करेंगे। तो ऐसे हमारे पास चार टाइप्स हो जाएंगे और I hope इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि distance क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है और उसको कैसे हम इस ग्राफ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का पहले तो, ठीक है। जो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट है उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, थोड़ा उसके बारे में बात करते हैं। जब भी हम डिस्प्लेसमेंट पता करते हैं तो उसका एक बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। फॉर्मूला है कि x final minus x initial. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब होता है कि फाइनल पोजीशन क्या है, final position minus initial position. Initial, ये थोड़ा सा इसके स्पेलिंग में एरर है, मैं ठीक कर देता हूं, that is initial position अगर आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हो तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो चीज आपको मिलती है वो आपकी डिस्प्लेसमेंट होती है। अब बात आती है कि सर पोजीशन यहाँ पे क्या है। देखिए यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट की वैल्यूज यहाँ दी गई हैं वही एक्चुअली में पोजीशंस होती हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो मुझे निकालना है सबसे पहले फोर जीरो से लेके टेन सेकेंड्स तक का। तो मतलब है कि मैं पहले ये देखूंगा कि जब टाइम मेरा t equal to zero था तब मेरी डिस्प्लेसमेंट या पोजीशन क्या थी। तो जब मैंने देखा कि टाइम जब t equal to zero था तब मैं यहां पे था, इसलिए यहां पर जो पोजीशन है मेरी, जो x initial है, वो मेरा जीरो मीटर लिया जाएगा। और जब time t equal to ten second का है मेरे पास, उसके बाद मेरा जो फाइनल पोजीशन होगा, अब देखो टेन सेकंड में चेक करो बस आप आराम से कि एक्चुअलिटी में मैं कहां पर हूं। तो जब मैंने टेन सेकंड को देखा, so this is my ten second, इस टेन सेकंड के हिसाब से जब मैं देख रहा हूं तो ये जो इसके सामने की जो वैल्यू है जो कि ये है माइनस टेन, ये मेरा आंसर होगा। तो जब टाइम मेरा टेन सेकेंड है उस टाइम इसकी पोजीशन या इसकी डिस्प्लेसमेंट क्या है वो मुझे यहाँ पे नोट करनी थी, और जो कि यहाँ पे माइनस टेन मुझे मिल रहा है, तो इसलिए मेरा जो एक्स फाइनल है वो मेरा माइनस टेन लिया जाएगा। देखो एक बात यहाँ पे ध्यान रखना, जब कभी भी हम डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो मेरे को प्रॉपर साइन के साथ उसको फाइंड करना होता है। तो चलिए इसमें डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट जो है इस केस में हो जाएगा, फाइनल पोजीशन ये है तो माइनस टेन रख दिया, और उसके साथ इनिशियल पोजीशन जीरो है तो मैंने जीरो कर दिया, final answer minus ten metre आपको मिल जाता है। अब इस माइनस टेन मीटर का बेसिकली मतलब क्या है, मतलब ये है कि देखो अगर आपको एक स्ट्रेट लाइन पे ये समझाने की कोशिश करूं तो मैं ये कह सकता हूं कि पहले जो पर्सन है, ये देखो अगर पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट है या पॉजिटिव पोजीशन है तो उसका मतलब होता है यार कि वो ना मेरे ओरिजिन से थोड़ा दूर की तरफ गया है, ओरिजिन से अवे गया है। और आफ्टर सम टाइम जैसे कि सात सेकंड के बाद वो रिटर्न करना शुरू करता है क्योंकि अब नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट्स होनी शुरू हो गई हैं। फिर क्या होता है, ये आ, सात सेकंड के बाद ना घूमकर ये दोबारा जैसे यहाँ पे गया, फिर सात सेकंड के बाद वो एग्जैक्टली यहाँ पहुंच जाता है, क्योंकि अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर हमारी डिस्प्लेसमेंट जीरो है। उसके बाद वो वापस जाता है, क्या जाता है, वापस जाता है। कितना वापस जाता है, इसके बैक साइड पे दस मीटर जाता है। तो देखिए ये इसकी इनिशियल पोजीशन है, ये इसकी फाइनल पोजीशन है, इन दोनों के बीच का जो लेंथ है वो डिस्प्लेसमेंट होगा। माइनस ये बता रहा है कि ओरिजिन के लेफ्ट साइड पे ये आपका गया है। सो, इस तरीके से आपको डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करनी होती है।
अब इसी का सेकंड पार्ट भी यहां देख लेते हैं कि अगर मैं कहता हूं कि जीरो से लेके थर्टीन सेकंड्स का आप मुझे बताइए, तो मैं कहूंगा यार देख t equal to zero पे चेक करके आया, तो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि वो जीरो मीटर है आपका। अब मैं कहूंगा कि t equal to thirteen पे चेक कर, तेरा x final है कितना। तो आपने कहा कि सर जब मैंने थर्टीन पे चेक किया तो पॉइंट तो ये आ रहा है, और अगर ये पॉइंट है तो डिस्प्लेसमेंट में फिर जीरो आ रही है, तो इसका मतलब है कि जीरो मीटर यहाँ पे भी आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि फाइनल डिस्प्लेसमेंट क्या है आपकी, सो फाइनल डिस्प्लेसमेंट जो है वो आपकी यहाँ पर जीरो मीटर आपको मिलेगी। तो बस इस तरीके से हमें अपना डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना होता है from the displacement time graph. अब जो डाउट है, डाउट है distance कैसे कैलकुलेट करते हैं, अब मैं जल्दी से वो भी क्लियर कर देता हूं। देखिए ध्यान से, सबसे पहले मेरे को distance यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। distance मुझे फाइंड करना है, कहां तक का फाइंड करना है, जीरो से लेके टेन सेकेंड तक का मुझे फाइंड करना है। अब इसको समझने के लिए मैं जानबूझकर एक स्ट्रेट लाइन बना देता हूं ताकि आपको समझ में आए कि एक्चुअलिटी में हो क्या रहा था। तो यहां पर मैं अलग कलर लेता हूं, यहां पर ये मेरा ओरिजिन है, ओरिजिन मतलब यहां से शुरुआत हो रही है, ठीक है। तो ये मेरा हो गया ओरिजिन। तो ये है time t equal to zero को रिप्रेजेंट करता है। ध्यान से देखते हैं कि पहले एक सेकंड के अंदर वो पांच मीटर चलता है, तो मतलब ये कि यहां से यहां तक का जो दूरी है वो पांच मीटर की है और t यहां पे वन सेकंड है। फिर अगले तीन सेकंड में वो मेरा दस मीटर तक पहुंचता है, तो इसका मतलब है अगले पांच जो उसके मीटर हैं, अगले पांच मीटर मतलब टोटल तो दस मीटर हो गया ना ओरिजिन से, वो t equal to three second में कवर कर रहा है। उसके बाद थोड़ा ध्यान से देखिए, आपको समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाहता हूं। फिर फिर वो कहता कि जब t equal to पांच सेकंड हुआ, t equal to पांच सेकंड हुआ, तब भी डिस्प्लेसमेंट हमारी यहाँ पे क्या है, टेन ही है, ठीक है। तो जब मेरा टाइम t equal to पांच सेकंड हुआ तो अभी भी मेरा पार्टिकल इसी पॉइंट पर है, कहीं गया नहीं है, इसका मतलब है ये स्टेशनरी है। अच्छा, उसके बाद वो कहता कि पांच से सात सेकंड के अंदर, मतलब दो सेकंड जो एक्स्ट्रा लगे हैं पांच से सात में, वो दोबारा अपने उसकी जो डिस्प्लेसमेंट या उसकी पोजीशन है वो जीरो हो जाती है। इसका मतलब पता क्या हुआ बेटा, इसका मतलब ये है कि पहले वो यहां से यहां तक गया, फिर यहां से यहां तक जाने के बाद अब वो वापस यहां पे पहुंच चुका है आपका, ठीक है, यहां पे आपका ऑलरेडी पहुंच चुका है। अच्छा, तो यहां पहुंचने के बाद मतलब सात सेकंड लगे उसको वापस आने में, ठीक है, मेक सेंस, दो सेकंड मतलब दो सेकंड में वो वापस आ जाता है, डन हो गया। फिर वो कह रहा है कि सात से लेके नौ सेकंड तक, है ना, मैं एक काम करता हूं, इसको थोड़ा नीचे ड्रॉ कर देता हूं अच्छे से।
ताकि आपको मैं वो भी बता सकूँ ना कि एक्चुअलिटी में हुआ क्या है यहाँ पे। एक सेकंड दीजिए, मैं इसको थोड़ा नीचे ले जाता हूँ, ठीक है। इस सारे को उठा के मैं पहले यहाँ ले जाता हूँ, हाँ यहाँ समझाना थोड़ा सा और बेहतर हो जाएगा। चलिए अगली बात करते हैं। तो अब वो कह रहा है कि जब सात से नौ सेकंड हुआ तब इसकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो माइनस टेन है। इसका मतलब है कि यहां से फिर वो वापस जाता है पीछे की तरफ, ठीक है। और यहां पर जब इसका x या x कह लो या पोजीशन कह लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे ओरिजिन है ना, ओरिजिन से पीछे अगर हम मेजर करते हैं तो यहाँ पर माइनस टेन मीटर वो आपका मूव करता है। और फिर जब ये है नौ सेकंड जब, ठीक है, at time t equal to nine पे वो यहां पहुंच जाता है। फिर at t equal to ten उसकी रीडिंग अभी भी माइनस टेन ही बता रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, पहले तो अगर आप ध्यान से देखें तो टोटल टाइम तो दस सेकंड का लग रहा है, बट उस दस सेकंड के अंदर ये एक्चुअलिटी में क्या पाथ कवर कर रहा है ये मेजर करना इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले वो यहां से शुरू हुआ, यहां के बाद पहले वो यहां की तरफ गया, कहां तक मैक्सिमम गया, ये यहां पे दस मीटर तक गया है आपका, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद फिर ये वापिस आया, वापिस आया, वापिस आया, वापिस आया, वापिस आया, कहां तक गया, ये माइनस टेन तक गया है। तो अगर आप इसके टोटल distance को बात करते हो तो distance का मतलब क्या होता है, distance का मतलब होता है actual path covered by a body, actual path covered by a body, covered by a body. तो अब इस कंडीशन में एक्चुअल पाथ कितना कवर किया, देखो दस मीटर दस मीटर किया इसने यहां से यहां तक जाने में और बीस मीटर यहां से वापस आने में किया। क्यों? क्योंकि दस वापस आया फिर दस पीछे की तरफ भी गया है। तो टोटल जो इसने distance ट्रेवल किया है वो यहां पर तीस मीटर आपको मिल जाएगा, ठीक है। पहले वो यहां दस मीटर गया है, फिर वो वापस दस मीटर आया है, उसके बाद फर्दर वो पीछे दस मीटर गया है, इस वजह से टोटल distance आपके पास यहाँ पे तीस मीटर लिया जाएगा। I hope यार ये बात समझ में आ गई होगी आपको, ठीक है। लेकिन जब वो कह रहा है कि यार तुम्हारा मुझे distance कैलकुलेट करना है, distance कैलकुलेट करना है फोर जीरो से लेके तेरह सेकंड तक, तो देखो दस सेकंड तक का हिसाब तो मैं आपको ऑलरेडी दे ही चुका हूं। अब अगले दस सेकंड से मेरी बात समझना प्लीज, यहाँ पे दस सेकंड, यहाँ पे क्या है, जब t equal to ten second तक ये यहीं का यहीं है। देखिए एक बात याद रखें, displacement time graph में अगर ग्राफ ऐसे सीधा बन रहा है तो इसका मतलब होता है कि वो ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है, ठीक है, या रेस्ट पे है, तो सीधी लाइन रिप्रेजेंट करती है कि वो स्टेशनरी है, बस ये बात याद रखना, ठीक है। चलिए, तो t equal to ten से लेके t equal to twelve तक ये अभी भी इसकी डिस्प्लेसमेंट माइनस टेन है, तो इसका मतलब है कि जब t equal to twelve second हुए तो अभी भी वो इसी पॉइंट पर है, कहीं गया ही नहीं है। लेकिन उसके बाद जब t equal to twelve से t equal to thirteen तक मैं चेक करता हूं, तब इसकी फाइनल जो डिस्प्लेसमेंट है वो जीरो आ रही है। इसका मतलब है कि उसके बाद वो दोबारा यहां से वापस इसी पॉइंट पर पहुंच गया है जब टाइम t equal to तेरह सेकंड का हुआ था। अब थोड़ा सा समझने की कोशिश करें यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब t equal to zero था तब वो यहां था, फिर उसके बाद पांच सेकंड पूरे पहले पांच सेकंड तक वो मेरा इस टेन मीटर तक ही पहुंचता है, मतलब यहीं पे ही है वो। उसके बाद वो वापस आया, फिर उसके बाद पीछे चला गया माइनस दस मीटर, और आखिरी के एक सेकंड में बारह से तेरह सेकंड के बीच में वो मेरा वापस यहाँ पे आया था। तो अब देखो distance कितना हुआ, ठीक है। सो distance इस केस में अगर कैलकुलेट करता हूं फोर जीरो से लेके थर्टीन सेकंड तक की मैं बात करता हूं तो क्या होगा, ऑब्वियस है बेटा कि दस राइट गया, दस वापस आया, ठीक है, दस वापस आया, फिर दस और पीछे गया, और फाइनली दस वो और आगे की तरफ आता है। तो अगर आप इन टोटल देख रहे हो तो आप देख सकते हो कि चालीस मीटर जो है यहाँ पे आपका एग्जैक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। Distance is a scalar quantity, और स्केलर क्वांटिटी होने की वजह से हम इसको सिंपल ऐड ही करते हैं, उसको हम सब्ट्रैक्ट बिल्कुल नहीं करते। हमने ये देखना है कि एक्चुअल में कितना पाथ ट्रेवल कर रहा है, और ये सीधी लाइन को आप ये मान के चलिए कि वो एक स्टेशनरी है। I hope आपके जो डाउट है वो अच्छी तरह यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, और इसके साथ साथ जो जो ये वीडियो देख रहे हैं, I think अगर आपके मन में ये डाउट होगा तो शायद आज ये क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम एक displacement time graph से distance को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.